हेलो बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल LearningEnglish पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज के वीडियो के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे हमारी क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश बुक के लेसन नंबर 14 के क्वेश्चन एंड आंसर्स। बच्चों, इस के जो चैप्टर को हमने अपने पिछले वीडियो में कवर कर रखा है, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने उस वीडियो को जाके देखा होगा और स्टोरी का अध्ययन भी किया होगा। आज के वीडियो के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे सारे क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो बच्चों, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, what makes the author believe that India is ready for action now. इसका अर्थ ये है कि जो लेखक है उसे क्यों विश्वास है, किस बात पर उसे विश्वास है कि जो अब हमारा भारत है वो जो है कार्य करने के लिए बिल्कुल सतर्क है या बिल्कुल तैयार है। एक्शन यानी कि कार्य करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो किस आधार पर जो लेखक है उसे इस बात का विश्वास है कि हमारा जो भारत है वो कार्य करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो आंसर है the author believe that India is ready for action now with the fact that now a large part of our population is young and roaring for change. तो लेखक को इसीलिए विश्वास है कि भारत जो है बिल्कुल कार्य करने के लिए तैयार है, इस फैक्ट के साथ कि आज जो है हमारे भारत का एक, भारत की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है यंगस्टर यानी कि युवा पीढ़ी से युवा पीढ़ी से समृद्ध है और इसी कारण से बहुत सारे युवाओं होने के कारण जो है हमारा आज का जो भारत है वो बिल्कुल सक्रिय है अपने कार्य को करने के लिए और अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि उस हमारी पॉपुलेशन का एक लार्ज हिस्सा यंगस्टर से भरा हुआ है और इसी कारण जो है भारत तैयार है और इसी कारण जो है लेखक को विश्वास है कि जो भारत है वो कार्य करने के लिए बिल्कुल पूरी तरीके से तैयार है। Question number second, why did the private sector in post-independence India suffer from lack of self-confidence? यानी कि जितने भी जो निजी क्षेत्र हैं वहाँ पर आज़ादी के बाद भारत में जो है लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास की कमी क्यों आई प्राइवेट सेक्टर्स में पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद, स्वतंत्रता के बाद जो है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास की कमी क्यों हुई? आंसर है the private sector in post independence India suffer from lack of self confidence because, यानी कि ये पूरा हमने क्वेश्चन से ही बनाया है कि जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं वहाँ पर आज़ादी के बाद भारत ने जो है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास की कमी इसलिए आई क्योंकि उस समय क्या हुआ करता था, on that time Indian industry was controlled by the government. उस समय जो हमारे जितने भी उद्योग हैं वो पूरी तरीके से क्या किए जाते थे, was controlled by the government यानी कि सरकार, सरकार के द्वारा कंट्रोल किए जाते थे और किसी को भी जो है कोई भी साहसिक कार्य करने के लिए जो है गवर्नमेंट से परमिट लेना पड़ता था या किसी न किसी प्रकार की अनुमति लेनी पड़ती थी। तो इसी कारण जो है आत्मविश्वास की कहीं ना कहीं उस समय कमी थी। Question number three, describe the modern day achievements of Indians. यानी कि बच्चों ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें हमसे पूछा जा रहा है कि हमें वर्णन करना है जो भी भारतीयों की आधुनिक उपलब्धियों के बारे में हमें वर्णन करके बताना है। भारत की जितने भी हमारे भारतीयों की उपलब्धियां रही हैं, मॉडर्न डे अचीवमेंट्स रहा है, उसके बारे में हमें वर्णन करना है, सारी आधुनिक उपलब्धियों का वर्णन करना है। तो आंसर है following are the modern day achievements of Indians. तो भारतीयों की जितने भी उपलब्धियां रही हैं, आधुनिक उपलब्धियां रही हैं, जितनी भी उन्होंने उपलब्धियां प्राप्त करी हैं, वो कुछ इस प्रकार से निम्न हैं। जिसमें पहला है we have launched our own missiles, यानी कि हमने जो है अपने खुद के जो है मिसाइल्स को लॉन्च किया है, सबसे पहले उपलब्धि ये है। दूसरा है our IT companies and auto components manufacture are among the best in the world, यानी कि जो हमारी आईटी कंपनीज हैं और जितने भी ऑटो उपकरण उत्पादक हैं वो विश्व के पूरे जो है सर्वोत्तम है, यानी कि बेस्ट इन द वर्ल्ड है। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इज सोरिंग, और जितने भी हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है यानी कि जितने भी कृषि उत्पादन है वह भी बहुत तेज़ी से फल फूल रहा है, बढ़ रहा है। नेक्स्ट है Indian professionals, professionals are being recognised in their achievements in all parts of the world, यानी कि जितने भी भारतीय व्यावसायिक हैं वो भी सारे जो हैं आज के समय में पूरे वर्ल्ड में पहचाने जा रहे हैं और उन ये अपनी उपलब्धियों को पूरे विश्व में जो है विख्यात कर रहे हैं, वहाँ पे ये अपनी अपनी उपलब्धियों को प्राप्त कर रहे हैं। जितने भी Indian professionals are being recognised in in their achievements, अपनी उपलब्धियों को लेकर पूरे संसार में जो है ये माने जा रहे हैं, पहचाने जा रहे हैं। तो ये भी एक जो है मॉडर्न डे अचीवमेंट्स है इंडियंस का। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इसके सारे जितने भी अचीवमेंट्स यहाँ पे लिखे गए हैं वो बाकायदा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमें अच्छे से तैयार करने हैं। Question number four, what is the contribution of satellite communication in increasing awareness. इसका अर्थ है बढ़ती हुई जागरूकता में उपग्रह संचार सेवा का क्या योगदान है। हमें बताना है कि क्या कंट्रीब्यूशन है of satellite communication in increasing the awareness, यानी कि जितनी भी बढ़ती हुई जागरूकता है उसमें उपग्रह संचार सेवा का क्या योगदान है। आंसर है Satellite communication exposed people to the existing realities in the world. Why not in India is a question which arose in the minds of the viewers. यानी कि जितने भी सैटेलाइट कम्युनिकेशन है, उपग्रह संचार जो है वो जो है expose people of all the existing realities, यानी कि उपग्रह संचार ने विश्व को कई वास्तविकताओं के द्वार जो है उसने खोल दिए हैं, पूरे ऑल द वर्ल्ड में जो है उसके जो है माध्यम जो है उसका जो है खुल चुका है। वाई नॉट इन India, पर भारत में क्यों नहीं, यही एक सबसे बड़ा प्रश्न है। This is the most important question Why not in India is a question which arose in the minds of the viewers. जो जो है प्राय जो है व्यूअर्स यानी कि जितने भी व्यूअर्स हैं उनके मस्तिष्क में हमेशा घूमता रहता है कि भारत में ही क्यों नहीं। तो यही एक सबसे बड़ा प्रश्न है और यही जो है व्हाट इज जो है कंट्रीब्यूशन है ऑफ सैटेलाइट कम्युनिकेशन का हमारे जो है बढ़ती हुई जागरूकता में। Number five, what are the impediments in India's development. इसका अर्थ है भारत के विकास में कौन-कौन सी बाधाएं हैं, कौन-कौन से ऐसे इम्पेडिमेंट्स हैं जो भारत के विकास में, अ, बाधाएं बने हुए हैं, तो उनके बारे में हमें बताना है। तो इसमें पहले दिया हुआ है pervasive corruption, mindless bureaucracy and greedy politicians are the impediments of India's development. जो भारत के विकास है उसमें जितनी भी बाधाएं हैं उसमें सबसे पहला है परवेसिव करप्शन। परवेसिव करप्शन यानी कि व्यापक भ्रष्टाचार। माइंडलेस, उसके बाद है माइंडलेस यानी कि आप समझ सकते हैं मस्तिष्कहीनता, ब्यूरोक्रेसी नौकरशाही and greedy politician. Greedy politician यानी कि जितने भी लालची राजनेता हैं यही सारे जो हैं एक बाधाएं बने हुए हैं भारत के विकास में। तो ये सारे जो हैं बाधाएं हैं जो इंडिया के डेवलपमेंट में एक इम्पेडिमेंट्स बने हुए हैं। Question number six, what place does agriculture occupy in Vision 2020? यानी कि परिदृश्य 2020 में कृषि का क्या स्थान है। What, what place does agriculture occupy? Agriculture ने कौन से प्लेस को ऑक्यूपाई किया है इन Vision 2020? आंसर है Agriculture would have become very remunerative to farmers with the success of the second green revolution. India will have surplus food products to export to the world. कि द्वितीय, अ, क्रांति के बाद, द्वितीय हरित क्रांति के बाद जो है, जो हमारे जितने भी फार्मर्स हैं उनके लिए जो है कृषि जो है काफ़ी जो है धन प्रदायी होती जा रही है, काफ़ी उनके लिए रेम्यूनरेटिव होती जा रही है और इससे उनको अपने कार्यों में काफ़ी सफलता भी मिल रही है। ऐसा करने से भारत के पास जो है काफ़ी सरप्लस फूड यानी कि एक्स्ट्रा फूड, वह इतना जो है उत्पादन हो रहा है खाद्य सामग्री का कि इतना सरप्लस फूड रहता है जिसे वह आउट ऑफ द India यानी कि इंडिया से बाहर पूरे विश्व में जो है उसे निर्यात भी कर पा रहे हैं। इतना सरप्लस फूड प्रोडक्शन हमारे भारत में हो रहा है और ये जो है किसानों के लिए जो है एग्रीकल्चर एक बहुत ही रेम्यूनरेटिव होती जा रही है। तो बच्चों ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा गया, ये क्वेश्चन हमें तैयार करना है। Question number seven, what role would India industry play in the coming years? यानी कि आने वाले वर्षों में भारतीय उद्योग की क्या भूमिका होगी, क्या उसका रोल होगा। तो इन द कमिंग ईयर्स यानी कि आने वाले वर्षों में एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज यानी कि जितने भी आने वाले वर्षों में कृषि में कृषि से संबंधित उद्योग बहुत ज़्यादा विकासशील रहेंगे, केमिकल इंडस्ट्री जो होंगी वो भी बहुत ज़्यादा प्रगति में रहेंगे। दीज ऑल आर जो है बहुत ही प्रगति में रहेंगे, will play a major role. और यही जो है agro processing industries and chemical industries, ये जो है अपनी बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही बड़ी भूमिका आने वाले वर्षों में निभाएंगी। तो ये सारे जो है चेंजेस आने वाले वर्षों में होंगे। Question number 8, in which area will India become a global leader? यानी कि किस क्षेत्र में भारत विश्व में एक ताकत बन जाएगा, यानी कि भारत विश्व में एक ताकत यानी कि एक पावर बन जाएगा। इन विच एरिया, किस क्षेत्र में will India become a global leader, यानी कि किस क्षेत्र में भारत विश्व में एक ताकत बन जाएगा। तो इसका आंसर है India will become a global leader in the service sector, यानी कि जितने भी सेवाएं हैं, सेवाएं क्षेत्र हैं, वो उसमें जो है वो एक ग्लोबल लीडर बनेगा। प्रोवाइडिंग एक्सेलेंट सर्विसेज, जो बहुत ज़्यादा शानदार सेवाओं को प्रदान करेगा within the country and outside, यानी कि अपने देश में भी और देश से बाहर भी। तो इस क्षेत्र में जो है हमारा जो भारत है वो एक ग्लोबल लीडर बन जाएगा। तो कौन-कौन से उसमें बनेगा? Global leader in the services sector, services sector में होगा और वो इतनी सेवाएं प्रदान करेगा जो within the country and, uh, out of the country भी प्रोवाइड की जाएंगी। और ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 9, how can good infrastructure contribute to development? यानी कि एक अच्छा बुनियादी ढांचा विकास में किस तरह का योगदान कर सकता है। How can a good infrastructure, यानी कि एक अच्छा संसाधन जो है, एक अच्छा संसाधन किस प्रकार से विकास में योगदान दे सकता है, अपने योगदान प्रदान कर सकता है। अच्छा संसाधन किस प्रकार से योगदान प्रदान कर सकता है। आंसर है a good infrastructure fulfils the need of development, यानी कि यदि अच्छे संसाधन है, यदि अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अच्छा बुनियादी ढांचा जो है विकास में आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकता है। A good infrastructure fulfils the needs of the development. Question number 10, how can we realise the vision, यानी कि यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि हम परिदृश्य को कैसे पहचान सकते हैं, कैसे उसे साकार कर सकते हैं, कैसे उसे रियलाइज कर सकते हैं। तो आंसर है we can realize the vision only when we achieve the target set for it. हम अपने विजन को तभी रियलाइज कर पाएंगे, तभी उसे, उसे अचीव कर पाएंगे when we achieve the target, जब हम उस टारगेट को, उस लक्ष्य को जो हमने बना रखा है उसको जब हम प्राप्त कर लेंगे तभी हम अपने विजन को जो है पहचान पाएंगे, उसे साकार कर पाएंगे। This will not happen spontaneously nor can be left to the government, planner, scientist and economist alone. यानी कि इस कार्य को करने के लिए हमें सभी को अपनी अपनी भूमिका एक साथ निभानी पड़ेगी। सिर्फ सरकार के सोच लेने से, योजनाओं कर्ताओं के सोच लेने से या वैज्ञानिकों के सोच लेने से या अर्थशास्त्रियों के जो इकोनॉमिस्ट रहते हैं उनके बस सोचने से या कार्य करने से अकेले यह उपलब्धि प्राप्त नहीं की जा सकती। Everyone has a role to play each and every person in India, यानी कि संसार के पूरे अपने इंडिया के हर एक व्यक्ति को जो है अपना अपना व्यक्तिगत उसमें भूमिका निभानी पड़ेगी, सबको अपने अपने रोल प्ले करना पड़ेगा। Each and every person in India, Bharat के हर एक सदस्य को अपनी भूमिका उस पर निभानी पड़ेगी, तब हम अपने द्वारा देखे गए परिदृश्यों को जो है साकार कर पाएंगे और साकार कर सकते हैं। Number 11, how can we imitate the examples of Japan and Germany? यानी कि हम जापान और जर्मनी के जितने भी एग्जाम्पल्स दिए गए हैं इस पाठ के अंतर्गत हम जापान व जर्मनी के उदाहरणों का अनुसरण कैसे कर सकते हैं, कैसे हम उन एग्जाम्पल्स को एक जो है अपने लिए एक एग्जाम्पल्स के रूप में समझ सकते हैं। तो we can imitate the examples of Japan and Germany by looking at the miracles achieved by them through great determinations and effort. यानी कि जिस प्रकार से इन कंट्रीज ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति को लगाकर और साथ में जो भी उन्होंने जो देखा, जो लक्ष्य बनाया, उसको जो है उस उपलब्धि में उसे प्राप्त किया, इस मिरेकल्स को देखकर हम एक एग्जाम्पल्स इसका ले सकते हैं अपने परिदृश्य को पहचानने में और पूरा करने में। We must work hard whatever we are doing. हम जो भी करें हमें जो है कठोर परिश्रम करना पड़ेगा और अपने लक्ष्य की प्राप्ति पहले से उसके लक्ष्य बनाने पड़ेंगे और उसके प्रति जमकर मेहनत करके हम उसे प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जिस प्रकार से जापान और जर्मनी ने किया, हम इसे भी एक एज अ एग्जाम्पल लेकर अपने देश के को जो है विकासशील देश में परिवर्तित कर सकते हैं और आगे जो है उन्नति के रूप में ला सकते हैं। Question number 12, how has the Indian IT industries grown? यानी कि इसका क्वेश्चन का अर्थ है भारत का आईटी उद्योग कैसे जो है विकसित हुआ, कैसे जो है ग्रोन हुआ। आंसर है Indian IT industries has grown from virtually nothing to an industry winning India much global recognition. यानी कि जितना भी जो हमारे भारतीय आईटी इंडस्ट्रीज़ हैं, आईटी उद्योग हैं, वे ज़ीरो से उस अवस्था पर, शून्य से उस अवस्था पर विकसित हुआ जो विश्व में अपनी पहचान बना रहा है। यानी कि पूरा ग्लोबली उसको जो है अपनी पहचान बना रहा है, ग्लोबली उसे जो है रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। इस प्रकार से वह जो है ग्रोन होता जा रहा है। Question number 13, how can we help in the establishment of a stable framework of government? यानी कि सरकार के स्थायी ढांचे को स्थापित करने के लिए हम किस प्रकार से जो है अपनी सहायता प्रदान कर सकते हैं। एक स्थायी ढांचे को, एक स्थायी ढांचे को स्थापित करने के लिए, सरकार के एक स्थायी ढांचे को स्थापित करने के लिए हम किस प्रकार से एक जो है सहायता प्रदान कर सकते हैं। आंसर है we should learn to facilitate without attempting to control. We should also learn how to work with people. यानी कि हमें जो है नियंत्रण करने का प्रयास करने के बजाय जो सुविधा, सु-, सुविधाएं हम जो प्रदान करते हैं उन्हें सीखना चाहिए, उन्हें जानना चाहिए और लोगों के साथ कार्य करने के तरीकों को भी हमें जानना चाहिए। इस प्रकार से जो है हम एक प्र-, अपनी मदद जो है, एक हेल्प जो है प्रदान कर सकते हैं। किस चीज़ के लिए? सरकार के एक स्थायी ढांचे की स्थापना करने के लिए हम जो है अपनी एक मदद प्रदान कर सकते हैं। We can help in the establishment of a stable framework of government.
Question number 14 is an important question. Question is make a list of civic duties as suggested by Doctor Kalam. यानी कि डॉक्टर कलाम ने जो भी नागरिकों के दायित्व, नागरिकों की जो भी उन्होंने कर्तव्य बताए हैं, उन्हें जो है, जो उनके द्वारा बताए गए हैं उन्हें जो है लिस्टिंग करना है, यहाँ पर बताना है। तो following are the civic duties as suggested by the doctor Kalam. Doctor Kalam ji के द्वारा जितने भी जो है यहाँ पर कर्तव्य बताए गए हैं, जितने भी उन्होंने कर्तव्य यहाँ पे बताए गए हैं, जो नागरिकों, नागरिकों के कर्तव्य हैं उनकी जो, अ, कलाम जी ने बताए हैं वो इस प्रकार से। तो सबसे पहले है cleaning up a local park, यानी कि जितने, जितने भी यदि कोई पार्क वगैरह है तो हमें स्थानीय पार्क को जो है उसको क्लीन रखना चाहिए, उसको स्वच्छ बनाना चाहिए, ये हम सबका एक सिविक ड्यूटीज़ है। उसके बाद प्लांटिंग ट्रीज, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाना है। हेल्पिंग अंडर प्रिविलेज्ड चिल्ड्रन, यानी कि जो असहाय बच्चे हैं हमें उनकी मदद करना है। कीपिंग स्कूल कैंपस क्लीन, यानी कि स्कूल के प्रांगण को और अपने घर के आसपास के प्रांगण को भी हमें जो है क्लीन रखना है। तो ये सारे सिविक ड्यूटीज़ हैं जो सजेस्टेड की गई हैं डॉक्टर कलाम जी के द्वारा इस पार्ट के अंतर्गत, और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 15, how has Singapore become one of the cleanest cities in the world? यानी कि पूरे संसार में जो सिंगापुर है, सिंगापुर कैसे जो है एक बिल्कुल स्वच्छ शहर बन गया पूरे संसार का। तो आंसर है Singapore has become one of the cleanest cities in the world due to programme started by the government, क्योंकि सरकार के द्वारा जो योजनाएँ चला गई, चलाई गई थी उसके वजह से जो है सिंगापुर एक क्लीनेस्ट सिटी पूरा वर्ल्ड का जाना जाता है। And willingly assisted by its citizens, और वहाँ के नागरिकों के द्वारा भी जो है स्वेच्छा से मदद की लिए वे स्वयं से आगे आए और उन्होंने उसको पहचाना, और इस वजह से जो है वह सिंगापुर जो है पूरा एक cleanest cities in the world जाना जाता है, इसी वजह से वह क्लीनेस्ट सिटी बना। Question number 16, it is a most important question. What does Doctor Kalam mean by having an indomitable spirit? यानी कि अजेय भावना रखने से डॉक्टर कलाम का क्या तात्पर्य है? अजेय भावना होनी चाहिए, इससे क्या, अ, कलाम जी का क्या तात्पर्य है? Doctor Kalam means to continue trying to do something despite difficulties and regardless of any setbacks we may face along the way. यानी कि उन्होंने कहा है कि हमें जो है निरंतर जो है प्रयास करते रहना है, और अजेय भावना से डॉक्टर कलाम का यही जो है अर्थ निकल रहा है कि कठिनाइयों के बावजूद किसी भी कार्य को जो है करते रहना है, और इस बात का हमें बिल्कुल भी परवाह नहीं करनी है कि हमारे कार्य करने के मार्ग में कितनी असफलताओं का हमें सामना कर स-, करना पड़ सकता है। हमें जो है निरंतर अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कंटिन्यू प्रयास करना है और तभी हम जो है अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। Question number 17, what effect could the ignited mind working with indomitable spirit produce? कहने का मतलब है उत्साही दिमाग, उत्साही दिमाग यानी इग्निशिएटेड माइंड, और दूसरा उसमें बोला जा रहा है अजेय भावना के साथ, यानी कि इंडोमिटेबल स्पिरिट, उत्साही दिमाग अजेय भावना के साथ क्या प्रभाव उत्पन्न कर सकता है, उत्पन्न करना यानी प्रोड्यूस कर सकता है।
एक इग्निशिएटेड माइंड यदि कार्य किया जाए एक अजेय भावना के साथ तो क्या उसका प्रभाव उत्पन्न होगा, ये हमें बताना है। आंसर है ignited mind working with indomitable spirit, यानी कि एक उत्साही दिमाग यदि अजेय भावना के साथ कार्य करता है तो बहुत ही चमत्कार को वो उत्पन्न कर सकता है, बहुत ही अद्भुत जो है चीज़ों को वह उत्पन्न कर सकता है। The ignited mind gives new ideas, क्योंकि एक उत्साही और एक जो प्रज्वलित दिमाग होगा वो बहुत सारे सुझाव को प्रकट करेगा और जो इंडोमिटेबल स्पिरिट होगी यानी कि अजेय भावना जो होगी मेक्स इट हैपन्स, वो उस भावना के होने के कारण जो है हम कार्य को करेंगे, अपनी इच्छा और लगन से करेंगे। एंड द जब हम इच्छा लगन से किसी कार्य को करेंगे और उत्साही दिमाग का की मदद से करेंगे तो उससे तो नो डाउट हमें जो है सफलता निश्चित ही मिलेगी, उससे उन्नति होगी, खुशहाली आएगी और जो है सुरक्षित भारत का एक निर्माण होगा और ये बिल्कुल निश्चित होगा यदि इग्निशिएटेड माइंड और इंडोमिटेबल स्पिरिट यदि साथ में कार्य करते हैं तो ये सारी चीज़ें जो है निश्चित ही उत्पन्न कर दी जाएंगी। तो ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इसे भी हमें तैयार करना है। तो बच्चों ये पूरे वन से लेके सेवनटीन तक सारे क्वेश्चन आंसर्स हमने इस वीडियो के अंतर्गत कंप्लीट किए हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे और आपके लिए समझने में मदद भी करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में बच्चों हम फिर आपके लिए स्टडी कंटेंट लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक थैंक यू।